जी हाँ दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जितने भी सेलिब्रिटी लोग हैं जैसे कि विराट कोहली, सलमान खान, प्रियंका चोपड़ा, कटरीना कैफ और दोस्तों in fact honourable prime minister for country mister Narendra Modi, how they improve their English. Friends, you know very well कि दोस्तों कल तक ये जो इतनी अच्छी अंग्रेजी नहीं बोल पाते थे, आज इतनी अच्छी अंग्रेजी क्यों बोल पाते हैं? What's the real secret behind it? जी हाँ, इसके पीछे का रियल सीक्रेट क्या है? My dear friends, if you really want to know that what's the real secret behind it, then please try to be in this video till the end. जी हाँ दोस्तों, यदि आप सच में जानना चाहते हैं कि सर इसके पीछे का सच्चाई क्या है, इसके पीछे का सीक्रेट क्या है जिसके चलते आज इतनी अच्छी अंग्रेजी बोल पाते हैं, जी हाँ दोस्तों, यदि आप जानना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। सो विदाउट डिले लेट्स जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा कंसेप्ट इसी थॉट पर बेस्ड है जिससे कि मैंने नाम दिया है L S R and W. जी हाँ sir, L S R and W. अब इसका क्या मतलब है सर? देखिए sir, L stand for listening. जी हाँ, एल स्टैंड फॉर लिसनिंग, यानी कि यही टिप्स एंड ट्रिक है जिससे आप क्या कर सकते हैं, अपने english को इंप्रूव कर सकते हैं उन सेलिब्रिटीज के जैसा। सर लिसनिंग का क्या मतलब सर? जी हाँ सर, लिसनिंग का मतलब सुनना, यानी कि आपको चीजों को क्या करना होगा, सुनना होगा। अब सुनने में आप क्या सुन सकते हैं? जी हाँ सर, क्या आप गाने सुनते हैं? जी हाँ सर, बिल्कुल सुनते हैं। यानी कि whatever you have to listen, यानी कि आपसे जब कभी भी कुछ भी चीज आपको सुननी है, you must have to listen in English language. जी हाँ सर, उसे क्या चीज में सुनना है आपको? english लैंग्वेज में सुनना है। यानी कि यदि आप गाने को सुन रहे हैं तो आप english में सुनेंगे, यानी कि कुछ भी आप फिल्म देख रहे हैं उसे english में देखने की कोशिश करें। सपोज आप क्रिकेट तो जरूर देखते होंगे, क्रिकेट का कमेंट्री होता है सर? जी हाँ सर, बिल्कुल होता है, हिंदी भी होता है और english भी होता है। आपको क्या ट्राई करना है? आपको ट्राई करना है उसे हम काचे में सुनेंगे? जी हाँ सर, बिल्कुल english में सुनेंगे। उससे होगा क्या? जी हाँ सर, उससे होगा ये कि जब कभी कमेंटेटर क्या बोलता है, यानी कि जो वहां पर फील्ड में जो एक्शन होता है उसी एक्शन को कमेंटेटर क्या करता है, उसको अपनी लैंग्वेज में बोलने की कोशिश करता है, यानी कि english में बोलता है। जैसे कि दोस्तों आप मान लो कि आप क्रिकेट को कैच कर रहे हो, देख रहे हो, और उसी समय क्या करता है, कोई प्लेयर एक कैच को पकड़ता है। जी हाँ, कैच को क्या करता है, पकड़ता है। उसी समय कमेंटेटर क्या करेगा, उसी सेंटेंस को क्या चीज में बोलेगा सर, english में बोलेगा, और आप उस सेंटेंस को सुन करके समझ सकते हैं और अपने डे टू लाइफ में क्या कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल क्या कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों इससे क्या होगा, आपका english क्या होगा, इंप्रूव होगा। क्लियर है सर? बिल्कुल क्लियर है। दोस्तों मेरा दूसरा कंसेप्ट है Speaking. जी हाँ, दूसरा कंसेप्ट है Speaking. Speaking का मतलब सर, जी हाँ सर, Speaking का मतलब बोलना। Speaking का मतलब बोलना, यानी कि आप जो भी चीजों को बोलें, जो भी चीजों को कैच करें, आप बोले, आप कोशिश करें कि वेन एवर और व्हाट एवर, जब कभी भी और जो कुछ भी आपका बोलना है, you have to try to speak in English. आपको क्या करना है, उसको english में बोलने की कोशिश करना है। इससे होगा क्या सर? जी हाँ सर, फर्स्ट थिंग तो आपका प्रोनाउंसिएशन सुधरेगा, और सेकेंड चीज क्या होगा, आपकी फ्लुएंसी बढ़ेगी। जी हाँ, आपकी फ्लुएंसी क्या होगी, बढ़ेगी, और आपका दिमाग जो है, आपका जो माइंडसेट है वो english में सोचना शुरू कर देगा। Friends, many of the people used to say that if you have to speak in English then first of all you must have to think in English. जी हाँ सर, यदि आपको english में बोलना है तो आपको english में क्या करना होगा, सोचना होगा। अभी थिंकिंग कहाँ से आएगा सर? जी हाँ सर, बिल्कुल आएगा। कहाँ से आएगा? यदि आप Speaking करेंगे तो, यानी कि वेन एवर, यानी कि जब कभी भी आप बोले और what ever, अब जो कुछ भी आप बोले, you must have to try to speak in English. आपको क्या करना है, उसको english से बोलना है। आपको कभी किसी दोस्त से नहीं बोलना है कि भाई थोड़ा पेन देना। You must have to try to speak in English. भाई give me pen please, give me pen please. Okay, आपको बोलना है कि चलो आज फिल्म देखने चलते हैं। You don't have to speak चलो आज फिल्म देखने चलते हैं। No friends, there you have to speak let's go to watch film. जी हाँ, चलिए आज क्या करते हैं हम लोग, फिल्म देखते हैं। दोस्तों मेरा गारंटी है कि यदि अपनी ईमानदारी से इस चारों चीजों को फॉलो कर दिया तो सर कोई आपको english बोलने से रोक भी नहीं सकता है। दोस्तों रोकना तो दूर, रोकने के बारे में वो सोच भी नहीं सकता है। जी हाँ दोस्तों, you must have to follow this, यानी कि जो भी चीज आपको सुनना है ट्राई कीजिए उसको english में सुने, ठीक है। और जो भी चीज आपको बोलना है आप कोशिश कीजिए मैक्सिमम केस में I have to speak in English, मेरे को क्या करना है, english में बोलना है। क्लियर है सर? जी हाँ sir. Friends, your next step that is called Reading. जी हाँ, next step that is called Reading, यानी कि जो भी आप चीजें पढ़ें, जो भी चीजें आप पढ़ें, या तो आप न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं, या तो आप नोवेल पढ़ सकते हैं, या फिर आप कोई english बुक्स पढ़ सकते हैं। इससे क्या होगा सर, पढ़ने से क्या होगा सर? जी हाँ सर, पढ़ने से क्या होगा, टंग का जो फ्रीक्वेंसी है वो क्या होगा, इंप्रूव होगा, जिससे आपको फास्ट english बोलने में मदद करेगी। और सेकंड चीज, प्रोनाउंसिएशन भी क्या होगा सर, इंप्रूव होगा, यानी कि you must have to read more and more. क्या करना है आपको, ज्यादा से ज्यादा चीजों को क्या करना है, रीड करना है, पढ़ना है। अब पढ़ने में आप कुछ भी पढ़ सकते हैं, आपको जो भी चीजें पसंद आती है you can read, आप पढ़ सकते हैं उसे। लेकिन हाँ, एक चीज must have to follow that you have to read in English. जी हाँ, आपको उसे क्या चीज में पढ़ना है, जी हाँ सर, english में पढ़ना है, या जो भी चीज आप पढ़ें उसको कोशिश करें कि english में पढ़े, बस। इससे क्या होगा, मैंने आपको तुरंत अभी बताया क्या होगा, बहुत सारी चीजें आपकी सुधरेगी, ठीक है सर। तो ये था सर आपका पॉइंट नंबर थर्ड। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है। Friends, your next concept is writing. जी हाँ sir, next concept is writing, यानी कि आपको क्या चीज करना है, चीजों को लिखना है, चीजों को क्या चीज करना है, लिख लिख के भी आपको प्रैक्टिस करना है, बोलना है। यानी कि कुछ आप Grammar को भी प्रैक्टिस कीजिए, Grammar को आप लिख करके क्या कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, उसे बार बार बोल सकते हैं, उसे बार बार अपने लफ्जों पर ला सकते हैं, ठीक है। और चीजों को जितने ज्यादा आप लिखोगे उतने ज्यादा आपका माइंडसेट क्या होगा, उसको कैप्चर करेगा और you can speak English very fluently. आपको लग रहा होगा सर Speaking का राइटिंग से क्या मतलब है, है ना सर, बिल्कुल मतलब है। जिस तरह से अगर आप दवा मुंह में खाते हैं तो आपके क्या हो जाता है, पैर का दर्द ठीक हो जाता है, ठीक उसी प्रकार यदि आप राइटिंग करेंगे तो सर आपका Speaking भी सुधरेगा। क्लियर है सर? बिल्कुल क्लियर है। My dear friends, मैं आपको वादे के साथ कह सकता हूं कि जितने भी लोगों ने अपने english को इंप्रूव किया है इन्हीं चार टिप्स से इंप्रूव किया है। My dear friends, यदि आप इस चार टिप्स को ईमानदारी से फॉलो कर दिया फाइव टू सिक्स मंथ, तो my dear friends मैं आपको बता रहा हूं कि आपका english यहां से यहां आ जाएगा सर। जी हाँ sir, but you must have to follow होनेस्टली। जी आपको क्या करना होगा, इसे ईमानदारी से फॉलो करना होगा। मैं इस चारों तरीके में से सबसे ज़्यादा तरीका इस्तेमाल करता हूँ यही सर लिसनिंग का, यानी कि मैं जो भी चीज़ें देखता हूँ, जो भी चीज़ें सुनता हूँ, ट्राई करता हूँ कि उसको english में देखूँ। जी हाँ दोस्तों, तो आशा करता हूँ आप भी इस टेक्निक का इस्तेमाल करेंगे और अपने english को इंप्रूव करेंगे। ठीक है, ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में मेरे को जरूर बताइए, और कोई भी अगर सजेशन और सुझाव है तो आप कमेंट में जरूर लिखिए। ठीक है, और if you want to ask any kinds of question related to English spoken then you are free to ask. जी हाँ, आप पूछने के लिए पूरा फ्री हैं, आप कमेंट में कमेंट कीजिए, मैं आपको हर कमेंट का रिप्लाई जरूर दूंगा। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।